नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel क्या है फैक्ट में। मेरा नाम अभिषेक है। आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर बात करने वाले हैं जिसके बारे में अगले 2-3 सालों तक चर्चा होती रहेगी। तो आपने सुना होगा कि 5 जनवरी को Supreme court ने Central Vista Project को मंजूरी दे दी। तो आज हम इसी के बारे में जानेंगे कि आखिर ये Central Vista Project क्या है, आखिर ये Central Vista Project का इलाका क्या है और आखिर ये मामला Supreme court में कैसे पहुंच गया। देखिए, सेंट्रल विस्टा का जो इलाका है वो इंडिया गेट से राष्ट्रपति भवन तक जो 3 किलोमीटर का जो सीधा रास्ता है और इसके दायरे में जो आने वाला तमाम राष्ट्रपति भवन, संसद, नॉर्थ ब्लॉक, साउथ ब्लॉक, उपराष्ट्रपति का घर, कृषि भवन, निर्माण भवन, नेशनल म्यूजियम, नेशनल आर्काइव, उद्योग भवन, हैदराबाद हाउस, बीकानेर हाउस जो है वो सारे जो हैं सेंट्रल विस्टा के इलाके में आते हैं। और अब आइए जानते हैं और समझते हैं कि ये सेंट्रल विस्टा का प्रोजेक्ट क्या है। दरअसल नरेंद्र मोदी सरकार का एक अति महत्वाकांक्षी योजना है Central Vista Project. इसके तहत जो है जो राजपथ पर पड़ने वाले जो तमाम सरकारी भवन हैं, इंडिया गेट से लेकर राष्ट्रपति भवन तक, उसका नरेंद्र मोदी सरकार पुनर्निर्माण या पुनरुद्धार कराना चाहती है, जिसमें से कि नया संसद भवन बनाना है, कॉमन केंद्रीय सचिवालय बनाना है, 10 नई इमारतें बनाना है, जिसमें कि केंद्र सरकार के जो है 51 मंत्रालय हैं उसमें शिफ्ट किए जाएंगे। और ताकि इसमें नरेंद्र मोदी सरकार का जो तर्क है वो ये है कि इसमें ईंधन की बचत होगी और पैसे की बचत होगी, समय का बचत होगा, इसलिए ये 10 नई इमारतें बनाई जा रही है। प्रधानमंत्री का नया आवास और नया आवासीय परिसर बनाने का भी प्रस्ताव है और इसके लिए लगभग 1200 करोड़ रुपए का जो है बजट है, ये आगे बढ़ भी सकता है। और ये जो है नया संसद भवन का डिज़ाइन है, ये त्रिभुजाकार होगा, आप जैसा कि देख रहे हैं हमारे तस्वीर में। और ये देखिए, नए संसद भवन की जो है वो कुछ मुख्य बातें होंगी। नया संसद भवन जो है वो त्रिभुजाकार आकृति का होगा और इसका जो वर्ग मीटर है 64,500 वर्ग मीटर क्षेत्र में ये फैला होगा और इसमें टोटल 1224 सांसदों के बैठने की व्यवस्था होगी। लोकसभा सदन के 888 एवं राज्यसभा सदन के 384 सांसदों के बैठने की व्यवस्था होगी। नए संसद भवन बनाने में करीब 800 करोड़ रुपए, 862 करोड़ रुपए जो होंगे वो खर्च होंगे और इसका जो बनाने का जो काम है वो टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड को मिला है। और इसमें अत्याधुनिक सुविधाओं से ये लैस होंगे। इसमें तमाम तरह के ऑडियो और वीडियो सिस्टम बैठने का मौजूद रहेगा। दरअसल ये देखिए, नया संसद भवन बनाने की जो मुख्य ज़रूरत है वो क्यों पड़ी, क्योंकि अभी देखिए हमारे पास 545 सांसद हैं और 245 राज्यसभा में सांसद हैं। तो टोटल इतने सांसद हैं हमारे पास 545 लोकसभा में और 245 राज्यसभा में। लेकिन 2026 के बाद भारत में जो है सांसद लोकसभा और राज्यसभा की सीटों की संख्या बढ़ने की संभावना अभी 2026 तक अभी रोक है, आगे बढ़ सकता है, इसलिए ज़्यादा बैठने की ज़रूरत होगी।
सीटों की ज़रूरत होगी। इसे देखते हुए जो सरकार है वो नया संसद भवन बनाने की सोच रही है। अब दरअसल ये जो मामला है वो आखिर Supreme court क्यों पहुंच गया? दरअसल ये जो पूरा सेंट्रल विस्टा का इलाका है वो ऐतिहासिक महत्व वाला इलाका है और इसमें कोई भी जो निर्माण कार्य होगा या कोई भी पेड़ का कटना या फिर कोई तोड़फोड़ जो होगी और उसके लिए जो है एक मंजूरी लेनी पड़ती है और उसके लिए पूरी स्टडी के साथ इस पर कोई भी निर्माण हो सकता है और कोई नया प्रोजेक्ट शुरू किया जा सकता है। इसी को लेकर जो है इसमें लैंड यूज़ में बदलाव का विरोध जो है, नगर निगम के कानूनों का उल्लंघन, पर्यावरण के कानूनों का उल्लंघन और जनता की राय को शामिल न करना और हेरिटेज कमेटी की पहले से राय नहीं ली गई, इसी बात को लेकर याचिकाकर्ता का मानना था कि ये सब नहीं लिया गया। इसीलिए याचिकाकर्ताओं ने Supreme court में, पहले हाई कोर्ट में उन्होंने अपनी याचिकाएं लगाई और फिर Supreme court में इसे लेकर गए। अब Supreme court का फैसला आ गया है और उनका कहना है कि कोर्ट ने, सरकार ने कोई कानून का उल्लंघन नहीं किया है और हालांकि इस कुछ हिदायतें दी है सरकार को, कहा है कि पर्यावरण मंत्रालय को कहा है कि तमाम स्मोक टावर्स और स्मोक गन लगाए जाएं ताकि जो निर्माण कार्य में किसी भी तरह का प्रदूषण नहीं हो। और एक और 2-1 से जो है इस बात का फैसला दिया गया था इस Central Vista Project के मामले में। एक जज जस्टिस संजीव खन्ना ने कहा कि जो हेरिटेज कमेटी की जो है वो पहले से राय नहीं ली गई थी, उनका मानना था। बाकी में वो दोनों जजों के सहमत थे। तो आपको कैसा लगा हमारा वीडियो? आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और आप हमारे YouTube channel को कृपया सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। धन्यवाद।